बिहार दैनिक न्यूज चैनल पर समाचार प्रभात में आपका स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। पुलिस स्वतंत्र रूप से करे कार्रवाई, नीतीश। न किसी को फंसाए और न किसी को बचाए, मुख्यमंत्री। हम जान की बाजी लगा देंगे, DGP. Bihar police coffee table और कैलेंडर का विमोचन। इंटर की परीक्षा शुरू, केंद्रों पर संगीन पहरा। इंटर के दो परीक्षार्थियों की मौत। ट्रक ने बाइक सवार को रौंदा, दो की मौत। शारदा और रोजवैली जैसे चीट फंड में नहीं फंसेगा पैसा, मोदी सरकार का बड़ा ऐलान। बिहार के रामचंद्र मांझी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित। हम में घमासान, बिरसन और दानिश का इस्तीफा। अर्धसैनिक बलों में भर्ती का बम्पर अभियान शुरू। प्रशांत भूषण को सुप्रीम कोर्ट की नोटिस। फाइनेंस कंपनी में 10 करोड़ के जेवरात की लूट। अब समाचार विस्तार से। पुलिस स्वतंत्र रूप से करे कार्रवाई, नीतीश कुमार। न किसी को फंसाए और न किसी को बचाए, ऐसा कहना है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का। बारह वर्षों से जनता की सेवा कर रहा हूं। इस दौरान मैंने किसी अधिकारी पदाधिकारी को न किसी को फंसाने को कहा, न किसी को बचाने को। मैंने सिर्फ यही कहा, आप निष्पक्ष होकर कार्रवाई करें ताकि समाज में सही मैसेज जाए। मैं सभी पुलिस अधिकारियों से यही अपेक्षा रखता हूं कि आप किसी के दबाव में काम नहीं करें, जो कानून कहता है उसके अनुसार काम करें। आप समाज की सुरक्षा को गंभीरता से लें, ऐसा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार पुलिस कॉफी टेबल और कैलेंडर के विमोचन के दौरान कहा। इंटर के दो परीक्षार्थियों की मौत। बुधवार के दोपहर में डोरीगंज थाना क्षेत्र के दफदरपुर पेट्रोल पंप के पास ट्रक की ठोकर से इंटर की परीक्षा देकर लौट रहे बाइक सवार दो परीक्षार्थियों की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई। घटना दोपहर दो बजे की है, जब दोनों परीक्षार्थी छपरा से अपने घर लौट रहे थे। ट्रक ने बाइक सवार को रौंदा, दो की मौत। मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बुढ़वा महादेव मंदिर के पास एक अनियंत्रित ट्रक ने बाइक सवार को रौंद दिया, जिससे उस पर सवार दो लोगों की मौत हो गई। मोदी सरकार का बड़ा ऐलान, शारदा और रोजवैली जैसे चीट फंड में नहीं फंसेगा पैसा। पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के बीच शारदा चीट फंड घोटाले पर छिड़े सियासी संग्राम के बीच केंद्रीय कैबिनेट ने चीट फंड स्कीम पर लगाम लगाने के मकसद से बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट ने अनरेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम पर प्रतिबंध बिल 2018 में संशोधन की मंजूरी दे दी है, जिसके तहत सभी गैर पंजीकृत डिपॉजिट स्कीम अवैध मानी जाएगी और इसका संचालन करने वाले की संपत्ति जब्त करने का प्रावधान किए गए हैं। इंटर की परीक्षा शुरू, केंद्रों पर संगीन पहरा। राज्य में तेरह सौ उनचालीस परीक्षा केंद्रों पर बुधवार को सुरक्षा के तगड़े बंदोबस्त के बीच इंटरमीडिएट की परीक्षा शुरू हुई। परीक्षा केंद्रों पर संगीन पहरा है। कदाचार मुक्त परीक्षा संचालन को लेकर हर परीक्षा केंद्र पर स्टेटिक मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस के सशस्त्र जवान तैनात हैं। परीक्षा भवन में परीक्षार्थियों के जूता मोजा में प्रवेश पर पूरी तरह पाबंदी है। परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट पहले परीक्षा केंद्रों में परीक्षार्थियों के प्रवेश की नई व्यवस्था लागू हुई है। परीक्षा केंद्र के 200 गज की परिधि में अनाधिकृत व्यक्ति के प्रवेश पर रोक है। परीक्षार्थी को परीक्षा भवन में प्रवेश पत्र एवं पेन के अलावा कुछ भी नहीं ले जाने की इजाज़त है। बिहार के रामचंद्र मांझी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज 2019 के प्रतिष्ठित संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए। पुरस्कार से सम्मानित होने वाले कलाकारों में बिहार के लोक संगीत गायक रामचंद्र मांझी और झारखंड के लोक संगीत गायक मुकुंद नायक शामिल हैं। हम में घमासान, बिरसन और दानिश का इस्तीफा। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा में चल रही अंदरूनी कलह खुलकर सामने आ गई है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बिरसन पटेल और राष्ट्रीय प्रवक्ता दानिश रिजवान ने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। अर्धसैनिक बलों में भर्ती का बम्पर अभियान शुरू। केंद्र सरकार ने अर्धसैनिक बलों के लिए भारी संख्या में रिक्तियों को भरने के लिए अभियान शुरू किया है। सरकार ने कहा है कि सभी जमीनी कार्रवाई को पूरा करने के बाद केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में छिहत्तर हजार के आसपास रिक्तियों को भरने के लिए व्यापक अभियान चलाया गया है। प्रशांत भूषण को सुप्रीम कोर्ट की नोटिस। उच्चतम न्यायालय ने आज सीबीआई विवाद से जुड़े एक ट्वीट को लेकर वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत भूषण को अवमानना मामले में नोटिस जारी किया। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल राव और केंद्र सरकार ने अपनी याचिका में प्रशांत भूषण पर आरोप लगाया है कि उन्होंने एक ट्वीट में कहा था कि अटॉर्नी जनरल ने जानबूझकर न्यायालय में लंबित मामले में गलत जानकारी दी। फाइनेंस कंपनी में 10 करोड़ के जेवरात की लूट। मुजफ्फरपुर में लोन लेने के बहाने आए अपराधियों ने पांच बैग सोने पर कर लिया हाथ साफ। मुजफ्फरपुर में बढ़ते आपराधिक ग्राफ का एक और नया उदाहरण बुधवार को सामने आया, जब गोल्ड लोन के बहाने बैंक में घुसे अपराधी मुथूट फाइनेंस के लॉकर से दो लाख नकदी समेत पांच बैग सोना लूट कर ले गए। ईडी दफ्तर में वाड्रा से छह घंटे तक पूछताछ। मनी लॉन्ड्रिंग केस में रॉबर्ट वाड्रा प्रवर्तन निदेशालय ईडी के सामने पेश हुए। उनके साथ करीब छह घंटे तक पूछताछ चली। इसके बाद वह अपने घर निकल गए। इस दौरान रॉबर्ट वाड्रा के वकील सुमन ज्योति खेतान ने कहा, बिना किसी समन के वाड्रा ईडी दफ्तर पहुंचे, अधिकारियों के सवाल का जवाब दिया। ईडी जब भी बुलाएगा हम आने के लिए तैयार हैं। वहीं इस पूछताछ के बाद ईडी के अफसर समीक्षा बैठक कर सकते हैं। इसके साथ ही रॉबर्ट वाड्रा को दोबारा पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है। झारखंड कैबिनेट का बड़ा फैसला, सभी राशन कार्डधारियों को मिलेगा मुफ्त गैस सिलेंडर व चूल्हा। राज्य कैबिनेट ने उज्ज्वला योजना के तहत सभी राशन कार्डधारियों को मुफ्त सिलेंडर व गैस चूल्हा देने का निर्णय लिया है। राज्य में संतावन लाख परिवारों के पास राशन कार्ड हैं, जिनमें अब तक छब्बीस दशमलव पाँच लाख परिवारों को गैस चूल्हा दिया जा चुका है। इस प्रकार तीस लाख से अधिक नए परिवारों को इस योजना का लाभ मिल सकता है। योजना का लाभ उन्हीं लोगों को मिलेगा जिसके पास राशन कार्ड तो है लेकिन गैस कनेक्शन नहीं। इस तरह से बिहार दैनिक न्यूज चैनल से समाचार प्रभात का यह अंक यहीं पर समाप्त होता है। देश विदेश व बिहार की ताज़ा तरीन न्यूज अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।